दोस्तों ये है मेरे पास Honor 90 5G और इस वाले फ़ोन को मैं लगभग एक महीने से यूज़ कर रहा हूँ और इस वाले वीडियो में मैं एक इसका लॉन्ग टाइम रिव्यू देने वाला हूँ और मैं आपको कुछ चीज़ें ऐसी बताऊंगा जो कि अभी तक किसी ने भी कवर नहीं की हैं। और इस वाले वीडियो को अगर आप लोग पूरा देखेंगे तो फिर मैं बहुत ज़्यादा श्योर हूँ कि आपको एक पूरा कंक्लूजन मिल जाएगा कि आपको ये वाला फ़ोन बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ओके, तो फिर ये है फ़ोन और जब आप लोग इसको अपने हाथ में लेंगे बिलीव मी आप लोग शॉक हो जाएंगे क्योंकि जो इसकी डिज़ाइन है बहुत ज़्यादा बढ़िया है, थोड़ी सी डिफरेंट है क्योंकि इसके जो कैमरा मॉड्यूल्स हैं काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं, लेकिन आपको ओवल शेप रिंग देखने को मिलती है जो कि डिफरेंट है और यहाँ पे थोड़ी सी प्रीमियम लगती है अगर आप लोग इसको दूसरे फ़ोन से कंपेयर करेंगे, क्योंकि जनरली हमको फ़ोन्स में जो है सर्कुलर शेप की रिंग देखने को मिलती है। और यहाँ पे जो डिस्प्ले है वो यहाँ पे बेजल लेस है, मतलब आपको बेजल्स बिल्कुल भी आपको देखने को नहीं मिलते हैं। इसके बाद अगर आप लोग ये वाला फ़ोन लंबे समय तक के अपने हाथ में लेंगे तो फिर आपको अनकंफर्टेबल बिल्कुल भी फील नहीं होगा, क्योंकि ये जो फ़ोन है ये आटो कॉर्नर से कर्व है, मतलब जो चार इसके जो फ्रंट वाले कॉर्नर है और चार जो बैक वाले कॉर्नर है, इसमें आपको बेसिकली क्वाड कर्व डिस्प्ले मिलता है, क्योंकि ऊपर नीचे लेफ्ट राइट हर तरफ से ये डिस्प्ले कर्व है। इसके बाद आपको इसमें कोई भी एक्सीडेंटल टचेस की भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलती है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि साइड में जैसे मैं स्क्रीन को थोड़ा सा स्वाइप कर रहा हूँ तो स्क्रीन काम नहीं कर रही, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बाकी ये जो फ़ोन है काफ़ी लाइट वेट और काफ़ी ज़्यादा स्लिम है। इसके बाद जो इसकी बिल्ड है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है, जैसे कि आपको इसमें ग्लास बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है बैक साइड में, लेकिन हाँ प्लास्टिक के फ्रेम मिलते हैं, तो यहाँ पे मेटल के फ्रेम हो सकते थे क्योंकि ये जो फ़ोन है ये Flagship Killer कैटेगरी वाला फ़ोन था। बाकी मेरे पास ब्लैक वाला कलर है, इसमें आपको एक और व्हाइट कलर मिलता है जिसमें आपको ग्लॉसी फिनिश देखने को मिलती है, लेकिन ग्रीन वाले कलर में आपको मैट फिनिश देखने को मिल जाती है, तो इस बात का आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इसके बाद अगर यहाँ पे बॉक्स कंटेंट की बात करें तो फिर आपको सभी कंटेंट मिल जाते हैं, जैसे कि प्री अप्लाइड स्क्रीन गार्ड हो गया, बैक कवर हो गया, USB type C to type A charging cable हो गई, सिम ट्रे, इजेक्टर पिन हो गई, लेकिन चार्जर आपको अलग से बाय करना पड़ेगा, 66 वॉट का बाय कर लीजिएगा। इसके बाद अगर आप लोग पहली बार ये वाला फोन हाथ में लेंगे डेफिनेटली आप लोग इसके कैमरास को ही नोटिस करने वाले हैं। ऑन पेपर जो स्पेक्स हैं वो स्क्रीन पे आपको दिख रहे होंगे, स्क्रीन पास करके आप लोग एक बार रीड कर लीजिएगा। इसमें हाँ आपको मेन कैमरे में OIS का सपोर्ट नहीं मिलता। अगर यहाँ पे कैमरे की कुछ फीचर्स की बात करें तो जो चीज़ सेल्फी और बैक कैमरे में आपको दोनों में मिल जाती है, जैसे कि आपको फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट मिल जाएगा, night mode, portrait, timelapse, high res mode, ये आपको सेल्फी और बैक कैमरे में दोनों में देखने को मिल जाता है। लेकिन जो बाकी के जो फीचर्स हैं जैसे कि प्रो मोड, स्लो मोशन हो गया, यहाँ तक कि ये जो एपर्चर हो गया, ये आपको सिर्फ और सिर्फ बैक कैमरे में ही देखने को मिलता है, सेल्फी में देखने को नहीं मिलता। और हाँ यहाँ पे आपको एक मैनुअल भी देखने को मिल जाती है, अगर आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो फिर आप लोग उसको रीड भी कर सकते हैं। और हाँ मैंने ये चीज़ यहाँ पे नोटिस करी कि वीडियो जब आप लोग शूट कर रहे होंगे, वीडियो को स्टॉप किए बिना आप लोग मेन कैमरा, अल्ट्रा वाइड और सेल्फी कैमरे में भी आप लोग यहाँ पे स्विच कर सकते हैं, तो ये ऑप्शन एक बहुत ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलता है। अगर यहाँ पे कैमरे के कुछ रिजल्ट की बात करें तो हाँ मतलब हमको OIS नहीं मिलता मेन मेन कैमरे में, लेकिन फिर भी जो क्वालिटी है फोटोज़ की डे टाइम में बहुत ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाती है। डायनेमिक रेंज, एक्सपोजर बैलेंस और जो यहाँ पे एज जो डिटेक्शन होता है पोर्ट्रेट में, डिटेल्स हो गया, सभी कुछ आपको एकदम ऑसम देखने को मिल जाता है। सेल्फी भी आप लोग साइड बाय साइड देख लीजिए, आपको यहाँ पे सेल्फी भी एकदम सेम टू सेम बैक कैमरे की तरह काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाती है। नाइट मोड जो है बैक कैमरे का वो भी काफ़ी ज़्यादा ऑसम है। जैसे कि यहाँ पे जो फोटोज़ हैं, मतलब हम मैंने जो नाइट मोड लगा के मैंने फोटो यहाँ पे खींची तो कहीं कहीं ऐसे भी रिजल्ट मुझे देखने को मिले कि जैसे मैंने यहाँ पे दिन में फोटो खींची हो। और बाकी मैंने ये चीज़ मैंने यहाँ पे नोटिस करी कि अगर आप लोग नॉर्मल मोड से फोटोज़ लेते हैं नाइट में या तो नाइट मोड लगा के लेंगे, ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। सेल्फी की बात करें तो सेल्फी का नाइट मोड इतना ज़्यादा ग्रेट नहीं लगा मुझे। अगर आपको अंधेरे में भी सेल्फी बढ़िया क्वालिटी की अगर आप लोग चाहते हैं, जैसे कि डिटेल अच्छी हो, ब्राइट सेल्फी हो, तो फिर स्क्रीन फ्लैश लाइट का आप लोग यूज़ कर लीजिएगा। बाकी इसमें आपको 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है, तो ये काम काफ़ी बढ़िया किया गया है जो कि काफ़ी सही काम कर रहा है डे टाइम में, नाइट में रिकमेंडेड नहीं है। इसके बाद अगर वीडियोस पे आते हैं तो इस फोन का जो ऑप्टिमाइजेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। मतलब हमको ओ I S तो नहीं मिल रहा है मेन कैमरे में, लेकिन फिर भी जो हमको स्टेबिलिटी जो मिलती है वीडियोस में, डायनेमिक रेंज, एक्सपोजर बैलेंस हमको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाता है। सेल्फी वीडियोस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। ये जो स-, अ, मतलब सब्जेक्ट होता है उस पर आसानी से यहाँ पे फोकस कर लेता है, लेकिन डायनेमिक रेंज और एक्सपोजर बैलेंस में मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत मुझे इशू मुझे देखने को मिला सेल्फी कैमरे में, लेकिन बैक कैमरे में ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं है। तो एक नॉइस रिडक्शन वाला एक मोड देखने को मिल जाता है, ये चीज़ सेल्फी में आपको देखने को नहीं मिलती, लेकिन ये एक गिमिक फीचर है, मैंने, अ, टेस्ट किया, कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। और हाँ, मैंने एक और चीज़ यहाँ पे नोटिस की थी कि जो उसके कैमराज हैं वो हल्के से इनकंसिस्टेंट हैं। जैसे कि एक बार बैक कैमरे में, अ, जो एक्सपोजर बैलेंस है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहा, एक बार नहीं रहा। मान लीजिए कि आप खड़े हैं और आपके पीछे से बहुत ज़्यादा हार्श जो लाइट है वो आ रही है, तो ये चीज़ दोनों में लागू होती है, चाहे तो बैक कैमरा हो गया, चाहे तो सेल्फी कैमरा हो गया। पोर्ट्रेट जिसमें कि बैकग्राउंड ब्लर होता है वहाँ पे आपको लाइट कंट्रोल अच्छा देखने को नहीं मिलता, तो ये चीज़ सॉफ्टवेयर से फिक्स हो सकती है। इसके बाद मैंने कैमरास को मैंने काफ़ी टेस्ट किया, इसका मैं एक डेडिकेटेड कैमरा रिव्यू भी मैं ला, लाने वाला हूँ, तो मेक श्योर कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मैं इतना मैं कह सकता हूँ कि इसके कैमरास काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं, एकदम सैमसंग के टक्कर के आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी जो फ्लैश लाइट है वो भी खाली ऊपर की काम करती है, आधी नीचे की काम नहीं करती है। और इसके बाद जो आप लोग अगली चीज़ नोटिस करेंगे फ़ोन को हाथ में लेते हैं वो है इसका डिस्प्ले। आपको काफ़ी बड़ा एक साइज़ मिल जाता है और क्वाड कर्व डिस्प्ले जैसे कि मैंने आपको बताया एक एमोलेड डिस्प्ले 120 हर्ट्ज वाला है। और ये चीज़ मैंने यहाँ पे नोटिस करी कि आपको डायनेमिक रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिलता है, तो ये फीचर हर फोन में नहीं आता। 10 बिट वाला पैनल है तो यहाँ पे डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा ऑसम है, कलर्स काफ़ी ज़्यादा पंची हैं। और हाँ, ये चीज़ मैंने यहाँ पे नोटिस करी कि फोर के एच डी आर में वीडियो हल्का सा लैग करता है, लेकिन टू के एच डी आर में वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। ये चीज़ लेकिन सॉफ्टवेयर अपडेट से फिक्स हो सकती है। आउटडोर विजिबिलिटी इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन कहीं कहीं आपको लगेगा कि हाँ ब्राइटनेस थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए थी। बाकी आपको एक ऐसा डिस्प्ले दिया गया है जो कि आपकी आंखों को डैमेज नहीं करेगा। इसके बाद अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे हमको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन मिल जाती है, फोर एन एम वाली चिपसेट है, एंटुटू स्कोर भी ठीक ठाक है, छह लाख के ऊपर मिल जाएंगे। और डे टू डे जो परफॉर्मेंस है वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले तो कहीं भी दिक्कत नहीं आती, ऐप ओपन क्लोज एनिमेशन भी इसके काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। लेकिन ये लोग थोड़ी सी बेटर चिपसेट यूज़ कर सकते थे क्योंकि इसका जो लॉन्च प्राइस था फोन का वो काफ़ी ज़्यादा था। रैम मैनेजमेंट इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, मतलब आप लोग लंबे समय तक की भी अगर एप्लीकेशन को रैम में छोड़ देंगे तो वो वहीं से स्टार्ट होती है, ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बेसिकली मेरे पास जो वेरिएंट है वो बारह जी बी रैम और पाँच सौ बारह जी बी वाला है आपको इसमें L P D D R five और U F S three point one की स्टोरेज मिल जाती है, वहाँ पे आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। जहाँ तक की बात आती है गेमिंग की, इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो लाने वाला हूँ, तो मेक श्योर आप लोग चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद अगर सॉफ्टवेयर की बात करें तो फोन एंड्रॉइड 13 पे लॉन्च हुआ था और अभी तक के एंड्रॉइड 13 पे एंड्रॉइड 14 का अपडेट नहीं आया, लेकिन यहाँ पे एंड्रॉइड 15 तक की अपडेट्स आने और जैसे कि मैंने कहा कि फ़ोन काफ़ी महंगा था तो फिर यहाँ पे ज़्यादा अपडेट्स हमको मिल सकते थे। इसके बाद अगर एक्सपीरियंस की बात करें तो फिर कोई भी एड्स नहीं है, 3 से 4 एप्लीकेशन इंस्टॉल करके दी हैं लोग ने, उसको आप लोग अनइंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन जो Honor की जो ऐप्स हैं उसको आप लोग अनइंस्टॉल नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे कोई भी शॉर्टकट नहीं है नोटिफिकेशन पैनल को नीचे लाने का। इसके बाद मैंने ये चीज़ नोटिस करी कि अगर आप लोग ड्राइव में कोई चीज़ अपलोड करते हैं तो फिर वो चीज़ आपको नोटिफिकेशन पैनल पे आपको नहीं शो होगी। बाकी आपको वॉलपेपर ब्लर का भी ऑप्शन मिल जाता है, ये इनबुल्ट फीचर है। इसके बाद मैंने एक और चीज़ यहाँ पे नोटिस करी कि ये फ़ोन जो है ये थोड़ा सा ज़्यादा हीट करता है नॉर्मल फ़ोन से, मतलब कोई ओवर हीटिंग वाली प्रॉब्लम नहीं है। और मेरे हिसाब से ये चीज़ सॉफ्टवेयर अपडेट से फिक्स नहीं की जा सकती, क्योंकि इस फ़ोन का जो फॉर्म फैक्टर है वो काफ़ी पतला फ़ोन है, काफ़ी हल्का फ़ोन है। तो मेरे हिसाब से ये जो सॉफ्टवेयर है काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज़ किया गया है। बाकी यहाँ पे पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, बैटरी बैकअप सिंगल चार्ज में एक दिन तक की मिल जाएगा आपको, लेकिन चार्जर आपको इन द बॉक्स में नहीं मिलता। इसके बाद अगर यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स की अगर बात की जाए तो फिर आपको इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही काम करता है। फेस अनलॉक का भी ऑप्शन है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। बाकी आपको हाँ इसमें थ्री पॉइंट फाइव ऑडियो का सपोर्ट नहीं मिलता, आईपी रेटिंग नहीं है और खाली सिंगल स्पीकर है। हालांकि स्पीकर की क्वालिटी तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, काफ़ी लाउड है। कंक्लूजन पे आते हैं तो लास्ट में मैं खाली यही कहूँगा कि ये फ़ोन अगर आपको बीस हज़ार के अंदर अगर आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि इस वाले प्राइस पॉइंट पे आपको इतनी अच्छी इस वाले लेवल की आपको जो परफॉर्मेंस है, या तो कैमरा जो एक्सपीरियंस है, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है, लुक एंड डिज़ाइन हो गया, ब्रांडिंग हो गया, डिस्प्ले जो हो गया, मतलब ये आपको नहीं मिल पाएगा अंडर ट्वेंटी के। तो I hope कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो सब वीडियो को एक लाइक जो कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट।